Good morning students, welcome again in online class. Students, today we are going to continue same lesson infrastructure, but we discuss new topic that is a health. Okay बेटा, प्रीवियस वीडियोस के अंदर हमने इंफ्रास्ट्रक्चर की introduction, meaning, classification, state of infrastructure के बारे में डिस्कस किया। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हेल्थ के बारे में। तो health is a main component of infrastructure या हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को हम डिटेल में यहाँ डिस्कस करेंगे। So what is health, condition of health in India, private sector का रोल क्या है, इन हमारी हेल्थ की, की केयर करने के लिए सरकार ने कौन-कौन से हेल्थ सेंटर बनाए हैं, मेडिकल टूरिज्म क्या आता है। तो आज हम थर्ड पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इन सारे टॉपिक्स को डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। एज we know बेटा, हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक पर्सन हेल्दी होता है तो वो देश की, अ, डेवलपमेंट के लिए बहुत सारे एफर्ट्स कर सकता है, जीडीपी को इम्प्रूव कर सकता है, या healthy person human capital formation का एक साउंड पार्ट बनता है। तो हेल्थ बहुत ज़रूरी है। तो let's start with the, uh, topic health. Now बच्चे, हेल्थ का मीनिंग क्या है? Health is not only absence of disease but also the ability to realise one's potential. Health का मतलब ये नहीं कि हमें कोई बीमारी नहीं, हमें कोई डिजीज़ नहीं है तो हम कह सकते हैं कि हम हेल्दी हैं। हेल्थ का मतलब होता है कि ना तो किसी पर्सन को कोई डिजीज़ हो और साथ ही साथ उस पर्सन के अंदर जितना भी काम करने की एबिलिटी थी वो पोटेंशियल भी वो रियलाइज़ करे, उतने पोटेंशियल से काम कर सके, उसको हम कहते हैं that person is healthy. हमारी इकॉनमी के अंदर कोई यार्ड स्टिक नहीं है, कोई मेथड नहीं है जिससे हम हेल्थ का, हेल्थ के पूरे मीनिंग को क्लियर कर सकें। लेकिन पर्सन का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। पूरे ग्लोब के अंदर जितनी भी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, जितने भी चेंजेस आ रहे हैं, हेल्थ स्टेटस को लेकर आ रहे हैं। तो इकॉनमी के अंदर कोई सिंगल सेट ऑफ मेथड नहीं है जिससे हम हेल्थ स्टेटस को डिफाइन कर सकें। तो कुछ स्कॉलर्स ने इसके इंडिकेटर्स लिए हैं, कहते हैं अगर एक पर्सन को ये प्रॉब्लम आती है तो समझ लो वो हेल्दी नहीं है। स्कॉलर्स का कहना है कि हेल्थ के अकाउंट के हिसाब से कुछ इंडिकेटर हैं, जैसे infant mortality rate, maternal mortality rate, life expectancy, neutral values, incidence of communicable disease और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। कहते हैं आप, अ, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का मीनिंग क्या होता है? छोटे बच्चे जिनकी डेथ हो जाती है। मटर्नल मॉर्टेलिटी रेट का मीनिंग क्या होता है? जो लेडीज़ बच्चे को बर्थ देते समय जिनकी डेथ हो जाती है या बर्थ देने के कुछ दिनों के बाद उसकी डेथ हो जाती है। लाइफ एक्सपेक्टेंसीज, लाइफ उनकी एक ह्यूमन बीइंग की एवरेज लाइफ कितनी है, उनको balance diet food, nutrition food मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, और जो आसपास की जो डिजीज़ हैं जो एक दूसरे से स्प्रेड होती हैं उनका उनके ऊपर इफेक्ट क्या है, उसको हम हेल्थ के अंदर मानते हैं। तो कहते हैं अगर ये सब चीज़ें बहुत लेस है, इकॉनमी के अंदर पर्सन की लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा है और बहुत कम प्रॉब्लम हमारी इकॉनमी में पाई जाती हैं, तो हम कह सकते हैं कि हमारी इकॉनमी के लोग हेल्दी हैं। तो डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर हम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये प्रोडक्शन कैपेसिटी को, मैन पावर को इंक्रीज़ करता है।
ट्रेडिशनल टाइम पीरियड के अंदर हेल्थ का मीनिंग माना जाता था कि नंबर ऑफ डॉक्टर और नर्सिस से है, बट now health को लेकर जो रिसेंट चेंजेस आए हैं तो हमारे स्कॉलर्स का कहना है कि हमारी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है कि राइट टू हेल्दी लाइफ जो हमारे ह्यूमन बींग्स है, जो उनकी पब्लिक है, जो हमारी रनिंग गवर्नमेंट है, उसकी ड्यूटी बनती है कि लोगों को अच्छी सेहत प्रोवाइड करने के लिए वो सारा कंजीनियल का जो हेल्दी इन्वायरमेंट है वो प्रोवाइड करें। तो हेल्थ के अंदर हम hospitals, doctor, nurses, paramedical staffs, bed, equipments, hospitals या फार्मास्यूटिकल जहाँ पर मेडिसिन्स बनती हैं, उन सब इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं। लेकिन इन चीज़ों का होना ही हेल्थ नहीं है, इन चीज़ों की एक्सेसिबिलिटी भी होनी बहुत ज़रूरी है। These things should be accessible to the people. अगर ये सारी चीज़ें किसी हॉस्पिटल में, किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में अवेलेबल हैं, पर पुअर पर्सन उन चीज़ों को बाय नहीं कर सकता, उन वो उनकी पहुंच के अंदर नहीं है, उनके पास ऐसे इतने पैसे नहीं है कि इन चीज़ों का यूज़ कर सके, तो वहाँ पर उन उस हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का होने का कोई फ़ायदा नहीं है। It is true कि mere health infrastructure is not sufficient, इसकी एक्सेसिबिलिटी भी उतनी ही ज़रूरी है जितना कि ये इक्विपमेंट्स का होना ज़रूरी है। जितने लोग पॉलिसी मेकर्स हैं उन्होंने कहा कि हमारे देश के अंदर हमारी जो, जो बीपीएल है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, उनके अंदर इतनी एबिलिटी नहीं होती कि इन चीज़ों को ख़रीद सके, इन चीज़ों को, इन चीज़ों को पैसा खर्च कर सके। तो ये कई बार हमारे पास इतने इक्विपमेंट होने के बावजूद भी हमारे सामने बहुत बड़े-बड़े हॉस्पिटल होते हैं, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी हम उन सुविधाओं को यूज़ नहीं कर पाते, lack due to lack of short lack of money. तो मनी भी मैटर करती है। तो ये गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है। ये हमारे जो प्लानर होते हैं, जो प्लान डेवलपमेंट करते हैं, जो उन्होंने फाइव ईयर प्लान्स बनाए थे, जिन्होंने नीति आयोग बनाए, ये उनकी ड्यूटी बनती है कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ और प्रोग्राम बनाए कि जो पैर, जो हमारी मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हर पर्सन के लिए एक्सेसिबल हो, ताकि इकॉनमी की डेवलपमेंट हो सके। ना बेटा नेक्स्ट टॉपिक है state of health infrastructure. India में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या कंडीशन है? तो जैसे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कंज्यूमर राइट्स आया, कंज्यूमर एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट राइट है, कोपरा एक्ट बनाया गया। उसी तरह से मेडिकल एजुकेशन को प्रमोट करने की कोशिश की गई। फूड में जो अडल्ट्रेशन थी, मिलावट थी, उसको रोकने के लिए बहुत सारे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट बनाए गए। उसी तरह से मेडिसिन्स को लेकर, पॉइजन्स को लेकर, देन मेडिकल प्रोफेशंस को लेकर बहुत सारी चेंजेस किए गए हैं। हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने काफ़ी प्रोग्राम स्टार्ट किए हैं जो हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के लिए। बहुत सारा पैसा हमारी गवर्नमेंट कोशिश करती है इकोनॉमी, हमारे देश की जो इकॉनमी के अंदर जो मेन फैक्टर है हेल्थ को साउंड करने के लिए, लेकिन फिर भी कुछ कमियां रह जाती हैं। तो आज इसी टॉपिक के ऊपर हम जो कंडीशन है उसके ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं, condition of तो हमारे पास काफ़ी सालों से हम जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं तो टेक्निकली हमने जो शुरू से लेकर एंड तक जितनी भी हेल्थ फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव किया, अगर हम फर्स्ट लेवल की बात करें तो हमारे इकॉनमी के अंदर प्राइमरी हेल्थ सेंटर खोले गए हैं। ओके, गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्राइमरी हेल्थ सेंटर खोले। प्राइमरी हेल्थ सेंटर का मतलब होता है कि ऐसी जगहें जहाँ पर कोई एक दो डॉक्टर होते हैं, कुछ एक दो नर्सेज होते हैं और कुछ मेडिकल्स फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती हैं और लिमिटेड नंबर ऑफ मेडिसिन होती हैं। तो वहाँ पर अगर उस विलेज के या उस नियर बाय एरिया के लोग वहाँ पर जाते हैं तो उनको उनको अवेयर करवाया जाता है कि उनकी डिज़ीज़ का रीज़न क्या है, उनको किस तरह का हाइजीनिक इन्वायरमेंट अपने आसपास का अरेंज करना चाहिए, किस तरह का पानी पीना चाहिए, किस तरह की सुविधाओं को यूज़ करना चाहिए, लोगों को अवेयर किया जाता है। फर्स्ट तो जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर है, सिंस इंडिपेंडेंस हमारे देश के अंदर काफ़ी कोशिश किया है कि हेल्थ सर्विसेज को इम्प्रूव किया जाए। Number of hospital, number of dispensaries day by day increase हो रही हैं। नंबर ऑफ बेड्स जैसे कि हमारे सामने डाटा है नाइन थ्री डबल ज़ीरो से five one three double zero हमारे पास number of hospital dispensaries increase हुई हैं। नंबर ऑफ बेड्स हमारे पास वन पॉइंट टू लाख से सेवन पॉइंट वन लाख हुए हैं। और इसी तरह से हमारे देश के अंदर जितने भी डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स के साथ साथ हमारे देश के अंदर जो प्रॉब्लम्स थी उनको रिमूव करने की कोशिश की गई है और बहुत सारी जो नर्सिंग स्टाफ्स को अपॉइंट किया गया है और एलोपैथिक डॉक्टर्स भी हैं जो हमारी इकॉनमी के अंदर हेल्थ सर्विसेज को प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। ना बेटा, इतना सब कुछ करने के बाद बाद हमने एक रिज़ल्ट देखा कि आज से बहुत साल पहले जो हमारे पास कॉमन डिजीज़ सुनते थे, that is chicken pox, polio, ये जो स्किन डिजीज़ होती थी या कुछ डायरा डायरिया हो गया, मलेरिया हो गया, इन डिजीज़ के ऊपर हमने काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है। अब ये काफ़ी हद तक हमारी इकॉनमी से रिमूव हो गई हैं। इसका कारण ये है कि हमने अपनी इकॉनमी के हेल्थ स्ट्रक्चर को इम्प्रूव किया है। नाउ एक टेबल है जो हमारी इकॉनमी की हेल्थ फैसिलिटीज़ को शो करता है। 1951 से लेकर 2017 का यहाँ पर डाटा दिया है। इतना मटेरियल हम याद तो नहीं कर सकते, बट वी कैन कंपेयर. 1951 में नंबर ऑफ हॉस्पिटल थे, गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो पब्लिक सेक्टर के अंदर आते हैं 2694। अब ये बढ़कर 2017 में 23 235 582 हमारे पास हो गया है। तो अब 2020 चल रहा, अब इनकी रेशियो और इंक्रीज है। उसी तरह से नंबर ऑफ बेड्स भी इंक्रीज हुए हैं बेटा। उसी तरह से हमारे पास public health care centres, dispensaries, आगे सब पार्ट्स में जितने भी हमारी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं उनको इम्प्रूव किया गया। हमारी national commission of macro economics के अंदर ये सारा डाटा कलेक्ट किया गया और हेल्थ मिनिस्ट्री ने ये सब हमें एक एनालाइज करके बताया कि किस तरह से हमने अपनी इकॉनमी के अंदर, अपनी इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन इकॉनमी के अंदर पब्लिक सेक्टर ने हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए कौन-कौन सी बेनिफिट्स दिए हैं। इसके बाद बेटा ये जो हमने डिस्कस किया it is about the public sector. तो एज we know हमारे आसपास बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, तो हम प्राइवेट हॉस्पिटल के बारे में डिस्कस करते हैं।
रीसेंट टाइम पीरियड के अंदर पब्लिक सेक्टर इतना बेनिफिशियल नहीं हो रहा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए जितना कि प्राइवेट सेक्टर इम्प्रूव हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी बहुत सारे hospitals, number of dispensaries, number of doctors, number of beds, number of medical equipments and pharmaceutical material को काफ़ी अरेंज किया गया है। इंडिया में सेवेंटी परसेंट जो हॉस्पिटल है वो प्राइवेट कंपनीज या प्राइवेट सेक्टर के अंदर ही आते हैं। इसके साथ साथ two by five two by five जो बेड्स हैं वो प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी अवेलेबल हो। नियर बाय सिक्सटी परसेंट जो डिस्पेंसरीज़ हैं वो बेटा प्राइवेट सेक्टर के अंदर आती हैं। और हमारे देश की जो हेल्थ केयर का जो मेन जो बर्डन है या मेन जो हेल्पफुल और हेल्पफुल पार्ट है that is a private sector. In private sector के अंदर, इन प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर एट्टी परसेंट पेशेंट जो आउट पेशेंट्स होते हैं और फोर्टी पर सिक्स परसेंट जो इन पेशेंट्स होते हैं। आउट पेशेंट्स का मतलब है सपोज किसी पर्सन को नॉर्मली फीवर है, वो डॉक्टर के पास आता है, मेडिसिन लेता है और घर वापस आता है। They are known as out patient, आए मेडिसिन ली और घर चले गए। और उसके बाद जो फोर्टी सिक्स परसेंट ऐसे पेशेंट्स हैं जो डॉक्टर के पास जाते हैं और उनकी डिजीज़ थोड़ी क्रिटिकल होती है तो उनको हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है। तो फोर्टी सिक्स परसेंट जो ऐसे पेशेंट्स हैं जो हॉस्पिटल्स की सर्विसेज का यूज़ करते हैं, तो बेटा वो कौन से हॉस्पिटल है? प्राइवेट हॉस्पिटल। और एट्टी परसेंट जो आउट पेशेंट्स हैं जो डेली रूटीन में अपने चेकअप के लिए डेंटिस्ट के पास जाते हैं या स्किन प्रॉब्लम के लिए जाते हैं, जहाँ नॉर्मली उनको फीवर होता है, इन कंडीशंस में जाते हैं, तो वो सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाते हैं। एट्टी परसेंट जो पेशेंट्स प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर आउट पेशेंट्स हैं और फोर्टी सिक्स परसेंट जो पेशेंट्स हैं वो इन पेशेंट्स हैं। रिसेंट टाइम में जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर काफ़ी चेंजेस आए हैं, अच्छी टेक्नोलॉजी, अच्छी एजुकेशन और अच्छी अच्छी जो हमारा फार्मास्यूटिकल मेडिसिन अवेलेबल होने से day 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 by day in hospitals की जो बेनिफिट्स हैं, इनकी जो प्रॉफिट्स भी इंक्रीज़ हो रहे हैं और इसके साथ साथ इकॉनमी उनको जो इनके जो ओनर्स हैं उनको काफ़ी बेनिफिट हो रहा है। पब्लिक सेक्टर की कुछ कमियां थी जिस कारण ये उन कमियों को पूरा करते हैं और प्राइवेट सेक्टर आगे की तरफ मूव कर रहा है और in the field of health infrastructure. जो जितने भी हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं इनके अंदर इस समय near about twenty two lakh peoples हैं जिनको एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है। और ये हॉस्पिटल सिंगल ऑनर भी हैं, एक सिंगल पर्सन भी इनके मालिक हैं और ज्वाइंट ग्रुप की फॉर्म में भी काम करें। और इन हॉस्पिटल्स के अंदर एक पर्सन ने एक बड़ा हॉस्पिटल ओपन किया है, प्राइवेट हॉस्पिटल कह सकते हो, उसने उसके अंदर हर तरह की डिजीज़ के सोल्यूशन फाइंड करने के लिए डॉक्टर्स को अपॉइंट किया। तो वो हायर्ड डॉक्टर, किराए पे डॉक्टर भी लेते हैं। तो इन कुछ स्कॉलर्स ने सर्वे रिपोर्ट किया और उन्होंने कहा कि हमारे इंडिया में प्राइवेट सेक्टर के अंदर इंडिपेंडेंटली बहुत सारे जो हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर्स को अपॉइंट किया जाता है, इनमें से काफ़ी डॉक्टर्स हैं जिनका नाम रजिस्टर्ड भी नहीं होता, जिन्हें क्वैक कहा जाता है। तो फेक डॉक्टर की फॉर्म में हो सकते हैं। एक डॉक्टर को हमने किसी हॉस्पिटल से बुलाया टू आवर्स के लिए, थ्री आवर्स के लिए, उसे हमारे हॉस्पिटल में आकर चेकअप किया, कोई सर्जरी की और कुछ अमाउंट लिया और वो अपने हॉस्पिटल में चला गया। So actually that person is working somewhere, हो सकता है किसी गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता और वहीं से टाइम निकाल कर किसी प्राइवेट सेक्टर के अंडर भी काम कर रहा है। तो इस तरह की प्राइवेट सेक्टर कम रेट के ऊपर ऐसे डॉक्टर को हायर कर लेते हैं और धीरे धीरे हमारी इकॉनमी के अंदर इन डॉक्टर्स के कारण प्राइवेट सेक्टर की डेवलपमेंट या प्राइवेट सेक्टर का प्रॉफिट बढ़ता रहा। प्राइवेट सेक्टर की कुछ प्रॉब्लम ये है कि ये जो हॉस्पिटल है काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, जो बी पी एल्स हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन लोग इन इनकी एक्सेसिबिलिटी के अंदर नहीं होते। और जब प्राइवेट सेक्टर के अंदर हम इन इन जो चीज़ों को हम यूज़ नहीं कर पाते तो कई बार हमें फ़ील होता है कि हमारी गवर्नमेंट इतनी अच्छी नहीं है, अगर गवर्नमेंट अच्छी होती तो हमें पब्लिक सेक्टर के अंदर ये सारी फैसिलिटी थी। कंपैरिजन तभी आता है जब एक चीज़ अच्छी होती है और दूसरी चीज़ के अंदर कुछ कमी होती है। पब्लिक सेक्टर के अंदर जो पुअर सेक्शन है उनको बेनिफिट नहीं मिल रहा और प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो रिच पीपल हैं उन बेनिफिट्स को बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। तो यहाँ पर पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर का कंपैरिजन किया जाता है। तो नॉर्मली हम कह सकते हैं प्राइवेट सेक्टर के अंदर बहुत अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं लेकिन बहुत एक्सपेंसिव है। तो गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि प्राइवेट सेक्टर की तरह पब्लिक सेक्टर के अंदर भी ये सारी की सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए ताकि हमारी इकॉनमी के जो 21.9 लोग बीपीएल हैं एटलीस्ट इन इन फैसिलिटीज़ को यूज़ करें और हमारी इकॉनमी की जो हेल्थ केयर, हेल्थ है, हेल्थ केयर हो सके और हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट साउंड हो सके। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास इंडिया का हेल्थ सिस्टम कैसा है। इंडिया के हेल्थ सिस्टम को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है या इसके थ्री टायर सिस्टम है, primary, secondary and tertiary. Primary health care system के अंदर जो हमारे पास पीएचसी सिस्टम आता है उसके अंदर जितने भी लोग इन प्राइमरी लेवल के ऊपर चेकअप के लिए आते हैं तो वहाँ पर उनको एजुकेशन दी जाती है, उनको उनकी हेल्थ प्रॉब्लम के बारे में बताया जाता है, उनको अवेयर किया जाता है कि जो छोटी मोटी जो प्रॉब्लम्स हैं इनको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, उनको बैलेंस फूड के बारे में बताया जाता है, अच्छा वाटर सप्लाई के बारे में, वाटर प्योरीफिकेशन के बारे में, सैनिटेशन फैसिलिटीज़ के बारे में बताया जाता है, लेडीज़ को चाइल्ड केयर के बारे में, उनकी अपनी केयर के बारे में, टाइम पे जो इंजेक्शंस दिए जाते हैं इनके बारे में, फर्स्ट एड के बारे में समझाया जाता है। तो जो फर्स्ट टायर है उसके अंदर पर्सन्स को अवेयर किया जाता है how they can increase their health care, अपनी हेल्थ केयर को कैसे प्रमोट कर सकते हैं। इसी तरह से जब इन चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं तो हमने इसको पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो हमारे पास जो फर्स्ट जो सेंटर आता है that is known a primary health care centre. ये जो हेल्थ केयर सेंटर होते हैं मोस्ट प्रोबेबली विलेज या स्मॉल टाउन्स में इस्टेब्लिश किए जाते हैं। जो हमारे पास प्राइमरी सिस्टम होता है, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर जो होते हैं, वहाँ पर एक या दो डॉक्टर्स होते हैं, एक दो नर्सिस होते हैं और लिमिटेड इक्विपमेंट्स उनके पास होते हैं, जिससे वो उस एरिया के कुछ लोगों का रूटीन चेकअप कर सकें, छोटी मोटी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। उसके बाद इनके पास मेडिकल फैसिलिटीज़ भी होती, मेडिसिन भी उतनी होती हैं जो उस लिमिटेड एरिया के लोग को दे सके। इन हेल्थ केयर सिस्टम को प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर भी कहते हैं, कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर भी कहते हैं, या बेटा सब सेंटर्स भी कहते हैं। तो बेटा फर्स्ट कैटेगरी के अंदर हमारे पास आ गए प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर, जो बेसिकली रूरल एरिया में है, और इनके नाम हमने डिस्कस किए primary health care centre, community health centre और सब सेंटर। लेकिन बस अगर एक पर्सन इन हेल्थ सेंटर पर जाने के बाद भी ठीक नहीं होता तो उनको सेकंड सिस्टम के अंदर एंटर किया जाता है, that is known as a secondary health care system. उस सिस्टम को सेकेंडरी हेल्थ केयर सिस्टम कहा जाता है। When a condition of patient is not managed by the public health care centre, they refer to secondary और tertiary hospital. Hospital which have better facilities for surgery, x-ray, electrocardiography, ECG वगैरह के लिए, तो जहाँ पर पर्सन को रेफ़र किया जाता है कि आपका जो ये एरिया में जो हॉस्पिटल के डॉक्टर्स हैं आपकी डिज़ीज़ को डायग्नोज नहीं कर पा रहे, तो आप इस हॉस्पिटल में जाएं, तो उन हॉस्पिटल को सेकंड या टर्शरी हॉस्पिटल कहा जाता है। इन हॉस्पिटल्स में बेटर फैसिलिटीज़ होती हैं, जैसे पर्सन अपना एक्सरे करवा सकता है, पता एक्सरे करवाने से या ईसीजी करवाने से, एमआरआई करवाने से उसको पता चल जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। अगर उनको प्रॉब्लम पता चल जाती है तो वहाँ पर उसकी सर्जरी या उसका ट्रीटमेंट वहाँ पर स्टार्ट होता है। ये जो हमारी प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज जो हमारे पास है वो केयर के लिए हैं, लेकिन जो हमारे पास टर्शरी और सेकेंडरी है वो अगर किसी पर्सन को डिजीज़ हो गई है उसको ख़त्म करने के लिए, तो इस तरह से हमारे इंडिया के अंदर ऐसी बहुत सारी प्राइमरी और टर्शरी लेवल के ऊपर हॉस्पिटल बनाए गए हैं जिनके थ्रू कॉम्प्लिकेटेड हेल्थ प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। टर्शरी सेक्टर के अंदर बहुत सारे इंस्टीट्यूट आते हैं जहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन भी लोगों को प्रोवाइड की जाती है। ये हॉस्पिटल सिर्फ इन डिजीज़ को ख़त्म करने की कोशिश नहीं करते, यहाँ पर लोग बच्चों को जो एमबीबीएस की डिग्री करते हैं उनको वहाँ पर ट्रेन भी किया जाता है, उनको वहाँ पर एज ए एक्सपीरियंस भी अच्छे डॉक्टर के साथ काम करने का मौका मिलता है, और इन मेडिकल इनसे वो मेडिकल एजुकेशन और ट्रेनिंग पाने के बाद अपने आप को डेवलप करते हैं। तो हमारे इकॉनमी के अंदर जैसे एम्स है, All India Institute of Medical Science है जो न्यू दिल्ली में है, ऐसे बहुत सारे हमारे पास इंस्टीट्यूट है, बेंगलोर में है, कोलकाता में है, जहाँ पर इन डिजीज़ को ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। तो अगर हमारे पास नॉर्मली प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले हम जाते हैं प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर। अगर वहाँ पर हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकलता तो हम सेकंड लेवल पे जाते हैं। सेकंड लेवल के ऊपर हमारे पास जो हमारे पास इक्विपमेंट्स हैं उनका यूज़ कर कर डॉक्टर हमें डायग्नोज करता है, प्रॉब्लम को फाइंड आउट करता है कि ये जो डिजीज़ है काफ़ी लंबे समय से चल रही है, क्रॉनिक हो गया, ख़त्म क्यों नहीं, वहाँ पर डिजीज़ को कंफर्म किया जाता है, कोशिश की जाती है वहीं पर उसका ट्रीटमेंट किया। अगर वो केस ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है तो हायर या काफ़ी जो बड़े डॉक्टर जो हॉस्पिटल है पीजीआई है डीएमसी है, इन हॉस्पिटल्स में रेफ़र किया जाता है। तो ये हमारे पास इंडिया का हेल्थ केयर सिस्टम है। इंडिया का हेल्थ केयर सिस्टम काफ़ी अच्छा है, बट कुछ हद तक ये एक्सपेंसिव होने की वजह से हमारे इंडियन पीपल इसको अफोर्ड नहीं कर पाते। लेकिन काफ़ी फॉरेनर है जिनको हमारे डॉक्टर्स के ऊपर, हमारी मेडिकल साइंस के ऊपर पूरा फेथ है, वो इंडिया में आते हैं अपने ट्रीटमेंट करवाने के लिए। तो नेक्स्ट टॉपिक बेटा that is about the medical tourism that we are going to discuss.